जब हम महाभारत की बात करते हैं, महाभारत अपने आप में एक ऐसा शास्त्र है जिसमें राजनीति अपने चरम पर हुई, कूटनीति अपने चरम पर हुई, षड्यंत्र हुए, युद्ध हुआ, बहुत बड़ा मैसेज उसके भीतर छुपा है और कहीं ना कहीं वो हम सभी की लाइफ में अलग-अलग स्तरों पर जाकर जुड़ भी जाता है।
बोलिए। हाँ हाँ।
जब हम आज के दौर की राजनीति की बात करते हैं, आप कैसे उस चश्मे से आज के दौर की राजनीति को देखते हैं, महाभारत के चश्मे से?
मैं आपको एक बात बताऊं, महाभारत में जो कुरुक्षेत्र हुआ था वो लड़ाई किन के बीच में था? धर्म अधर्म के बीच में, न्याय अन्याय के बीच में, सत्य असत्य, एक दूसरे से लड़ रहे थे। आज ये पिछले कुछ दिनों से, कुछ महीनों से हम लड़ रहे हैं किससे? प्रकृति से लड़ रहे हैं। किससे? ऐसा कोई आपदा जो हमने नहीं बनाए, जो आज ये देश जिस दौर से गुजर रहा है, कोरोना भारत ने नहीं बनाए, पूरे विश्व इस दौर से गुजर रहा है, इस तकलीफ से गुजर रहा है। ये पिछले चार दिन से हम जो पश्चिम बंगाल में गुजर रहे हैं वो प्रकृति से हम लड़ रहे हैं। प्रकृति से क्या हम लड़ सकते हैं? महाभारत में हर बातें बातें बातों बातों में कहा गया है प्रकृति सबसे ऊपर है, प्रकृति के नीचे आपके पास खुद खुद को खुदराती खुद्र लगेगा, इतना सा चींटी की भी भांति कम लगेगा अपने आप को। ये आज प्रकृति हमको पिछले दो दिन से दिखा दिया बंगाल में। पश्चिम बंगाल लोग ऐसे परेशान हुए, ऐसे परेशान हुए, मैं क्या बताऊं, लेकिन ये दिखा दिया हमको कि प्रकृति सबसे ऊपर है, नियम निष्ठा सबसे ऊपर है। वो अगर आप चलते रहो, उसी का आप दायरा दायरा क्रॉस ना करो। नियम, ये देखो कोरोना वायरस के साथ महाभारत का, कोविड के साथ महाभारत का लॉकडाउन का कैसा संबंध है। भारत में हमेशा का परंपरा था हाथ जोड़ के नमस्कार करो, था कि नहीं? आज देखो यही हमारा सबसे बड़ा काम हो गया कि हाथ जोड़ के नमस्कार करो, दूरी बनाए रखो, उतना सम्मान बनाए रखो एक दूसरे का, बदन के बदन के साथ धक्का मत मारो, दूर रखो, साफ रखो, अपने आप को सुतर रखो, साफ रखो, तो खुश भी, खुद भी खुश रहेगा, बाकी लोगों को भी खुश रख पाओगे।
बिल्कुल।
तो ये सारे जो सीख है, महाभारत बोलिए, रामायण भी बहुत लोग बहुत फेमस हुए, बहुत लोगों ने देखे हैं।
हम्म।
तो ये जो हमारे भारत के जो संस्कृति है ना, ये बार बार करके ऐसे हम भाग्यशाली हैं कि ऐसे सीरियल में हम लोगों का मतलब ये सीरियल नहीं रह गया, ये एक्चुअली हमारी ज़िंदगी की कहानी रहेगी।
बिल्कुल, बिल्कुल।
अलग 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 you know लहर में वो कहानी रह गई। वो कहानी हमको दिखा दिया है कि भारत के संस्कृति के साथ जुड़े रहो, आप कैसे ना कैसे करके आप ठीक इस इस लड़ाई के जंग से आप बच के निकलोगे, बच के निकलोगे।
बहुत बड़ा संदेश आपने यहाँ पर दिया रूपा जी, और प्रकृति को लेकर खास तौर पर आपने जिस तरह से कहा कि उसके साथ में हमें युद्ध नहीं करना है, उसके साथ हमें आमने सामने नहीं रहना है, बल्कि सामंजस्य बिठाकर साथ में जीना सीखना होगा।
तकलीफ होगी, मैं मैं नहीं कह सकती तकलीफ होगी।
ये अपने आप में बहुत बड़ा मैसेज रूपा जी आपका। बहुत बहुत शुक्रिया रूपा जी, आप आज हमारे इस प्रोग्राम में शामिल हुई और अपने अनुभव जो आपने बांटे, मुझे लगता है इस अनुभव से हमारी ऑडियंस भी यहाँ से लेके ज़रूर कुछ ना कुछ जाएगी। शुक्रिया आपका रूपा जी।